नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। एनसीपी नेता Nawab Malik को ED ने दिया बड़ा झटका। Nawab Malik की जमानत याचिका का PMLA Court में ED ने किया है विरोध। आपको बता दें कि जिस तरीके से अभी कुछ दिनों में एनसीपी नेता Nawab Malik Arthur Road jail में बंद है और इसी बीच उनकी तबीयत खराब होने के चलते Nawab Malik के वकील ने एक PMLA Court में आज जमानत की याचिका लगाई, जिसका विरोध किया गया ED की तरफ से। और इसी बीच आपको ये भी बता दें कि आज ही Nawab Malik को महाराष्ट्र के JJ Hospital में भर्ती कराया गया है, क्योंकि पिछले तीन दिनों से Nawab Malik की तबीयत खराब है और इसी बीच अदालत ने रिपोर्ट मांगी है Nawab Malik के हालात को लेकर, उनके स्वास्थ्य को लेकर। तो वहीं दूसरी तरफ कोर्ट की तरफ से इजाजत भी दे दी गई है Nawab Malik के दामाद Sameer Khan और बेटी नीलोफर को Nawab Malik से मिलने के लिए। यानी कि जहां एक तरफ Nawab Malik की तबीयत खराब है, JJ Hospital में उन्हें आज फिर से एक बार भर्ती कराया गया है, पर इसी बीच जिस तरीके से राहत चाहते थे Nawab Malik के उन्हें जमानत मिल जाए, जमानत याचिका सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में डालने के बाद आज फिर से एक बार प्रयास किया गया था PMLA Court में इस याचिका को डालने का, इस पर सुनवाई करने का, पर आज ED की तरफ से इस जमानत याचिका का विरोध किया गया, जिस पर कोर्ट की तरफ से आज कहा गया है कि अब इस पूरे मामले को लेकर पांच मई को सुनवाई होगी और फिर देखना होगा कि कोर्ट की तरफ से क्या अहम फैसला लिया जाता है। अगर हम पूरे इस प्रकरण की बात करें तो Nawab Malik की मुश्किलें कहीं भी कम होती हुई नजर नहीं आ रही हैं, चाहे फिर उनकी तबीयत खराब है या फिर लगातार उनके वकील की तरफ से कोशिशें की जा रही हैं कि Nawab Malik को जल्द ही जमानत मिल जाए, पर Nawab Malik को कहीं से भी राहत मिलती हुई नहीं नजर आ रही है। अब उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, हेल्थ का जो रिपोर्ट कार्ड है वो भी अदालत की तरफ से मांगा गया है। तो वहीं दूसरी तरफ ED की तरफ से भी आज कोर्ट में इस बात को कहा गया कि जिस तरीके से अभी कार्रवाई इस पूरे मामले को लेकर चल रही है, जिस मामले को, को लेकर Nawab Malik की गिरफ्तारी तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस यानी कि इसी साल की गई है, मामला कितना ज्यादा संवेदनशील है उसको लेकर भी ED ने पूरी जानकारी आज कोर्ट में दी कि किस तरीके से बड़े से बड़े जो स्कैम है या घोटाले हैं या फिर dawood ibrahim के जो गुर्गे हैं उनके साथ संबंध हैं Nawab Malik के, और उन्हीं सभी आरोपों को लेकर गिरफ्तारी की गई है Nawab Malik की। और इन्हीं सब चीजों की जांच करने के लिए ED बिल्कुल भी ये मौका नहीं छोड़ना चाहती है कि Nawab Malik को जमानत मिले।
आपको बता दें कि इससे पहले भी ED 5000 पेजों की चार्जशीट दाखिल कर चुकी है Nawab Malik के इस पूरे मामले को लेकर और Nawab Malik के ऊपर। तो जहां एक तरफ Nawab Malik की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और ED लगातार शिकंजा कसती जा रही है Nawab Malik के ऊपर, जो कि रकमपा एनसीपी के एक बड़े नेता हैं। तमाम पुराने सालों से वो महाराष्ट्र की इस उद्धव सरकार में या इससे पहले भी जब भी एनसीपी की सरकार रही है तो बड़े पदों पर रहे हैं Nawab Malik. पर आज वही Nawab Malik जो लगातार धमकियां दिया करते थे कि समीर वानखेड़े को जेल के पीछे डाल देंगे, सलाखों के पीछे डाल देंगे और आज इतने ज्यादा बुरे दिन आ जाएंगे, पर आज वही चीजें Nawab Malik के सामने होती हुई नजर आ रही हैं। Nawab Malik आज उसी प्रक्रिया से गुजरते हुए नजर आ रहे हैं जिसको लेकर वो बयान दिया करते थे समीर वानखेड़े को। खैर, अगर हम पूरे इस मामले की बात करें जिस मामले को लेकर गिरफ्तारी ED की तरफ से की गई है Nawab Malik की, तो जहां एक तरफ Nawab Malik तो वही Nawab Malik के दोनों बेटे और बीवी के ऊपर भी कहीं ना कहीं ED का जो शिकंजा है वो कसता जा रहा है, क्योंकि बेटे फरस को और जो बड़े बेटे हैं उनके लिए भी अभी ED की तरफ से भेजा गया था समन, जिसमें बार बार पर समन भेजने के बावजूद भी Nawab Malik की फैमिली ने बिल्कुल भी कॉर्पोरेट नहीं किया ED के साथ। तो इसको लेकर भी ED ने कहा था कि अगर अगर बार बार पे इसी तरीके की बात Nawab Malik के परिवार की तरफ से की जाती है और समन देने के दौरान भी अगर ये ED से हमारे दफ्तर नहीं आते हैं पूछताछ के लिए तो इस पर भी एक्शन ले सकती है ED. यानी कि जो करोड़ों का कारोबार है और किस तरीके से सन 1999 में Nawab Malik के जो संबंध पाए गए थे कि किस तरीके से dawood ibrahim के गुर्गे से Nawab Malik ने सस्ती दरों पर जमीनों की खरीदारी की थी, आज अगर वो मामला खुलकर सामने आ रहा है जिसको लेकर ED यानी कि एक केंद्रीय एजेंसी है और आज इस पूरे मामले को लेकर जांच की जा रही है। तो आपको बता दें कि Nawab Malik Nawab Malik के जो एडवोकेट हैं उनकी तरफ से हर बार कोशिश की जाती है कि Nawab Malik को रिहाई मिल जाए, जमानत मिल जाए, जिसके लिए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल भी जोर लगा चुके हैं। और सुनवाई के दौरान यानी कि इससे पहले भी अभी 22 तारीख को या इससे पहले भी जब सुप्रीम कोर्ट में इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई हुई है तो कपिल सिब्बल ने भी Nawab Malik के लिए सुप्रीम कोर्ट में दलीलें दी थी उनकी याचिका के लिए, जमानत के लिए, पर सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका को भी खारिज करके और उसके बाद अगर PMLA Court में इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई इससे पहले की गई थी तो 5 अब मई तक कस्टडी को बढ़ा दिया गया था PMLA Court की तरफ से। और उसके बाद आज किस तरीके से मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं Nawab Malik की, आज ये देश और महाराष्ट्र की जनता के सामने है कि किस तरीके से जो इतने बड़े घोटालों की लेकर बात करें या तमाम इस तरीके से जो डी गैंग के साथ Nawab Malik के संबंध थे, इनको ले इन मामलों को लेकर ED जांच कर रही है।
आपको बता दें कि जहां एक तरफ ED जो है इस पूरे मामले की जांच कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ Nawab Malik या Nawab Malik के बेटों के नाम पर जो अवैध संपत्ति है उसको लेकर भी शिकंजा कसा जा चुका है केंद्रीय एजेंसियों की तरफ से। और अभी कुछ दिन पहले 500 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की संपत्ति को जब्त किया गया था Nawab Malik की, यानी कि कहीं ना कहीं आर्थिक चोट भी Nawab Malik और Nawab Malik के परिवार को केंद्रीय एजेंसियों की तरफ से दी जा रही है। और इसी बीच अगर हम गिरफ्तारी की भी बात करें तो Nawab Malik ने काफी कोशिश की थी और ये तक कहने की कोशिश की थी कि मेरी जो गिरफ्तारी हुई है वो गलत गिरफ्तारी हुई है, मुझे फंसाया जा रहा है। पर उसके बाद खुद सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को कहा था कि अभी जिन मामलों को लेकर, और ED ने भी इस आदेश को जताया था और ED की तरफ से भी कहा गया था कि जिस तरीके से हवाला के पैसे का इस्तेमाल किया गया, हवाला से भी कहीं ना कहीं Nawab Malik के संबंध जो हैं वो जुड़े हुए हैं, अंडरवर्ल्ड से अगर तार जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं ये हवाला का पैसा और इन्हीं सब चीजों का संदेह जताते हुए ED की तरफ से कहा गया था कि इस जांच को हम करना चाहते हैं और Nawab Malik की गिरफ्तारी इसीलिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ED इन सभी मामलों की जड़ तक पहुंचना चाहती है कि जिन आरोपों को Nawab Malik के ऊपर लगातार, चाहे हम BJP की बात करें या तमाम जो सबूत आज ED और केंद्रीय एजेंसियों के हाथ में लगे हैं, उनकी जड़ तक जाना चाहती है आज केंद्रीय एजेंसी। और इसीलिए बार-बार पर कोर्ट की तरफ से बड़ा झटका मिल रहा है Nawab Malik को, चाहे फिर आज PMLA Court हो या इससे पहले सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, क्योंकि जब से गिरफ्तारी हुई है तब से ही बार-बार पर कहा जा रहा है Nawab Malik की तरफ से याचिकाएं डाली जा रही हैं। आज अगर तबीयत खराब है, तीन दिनों से उनकी तबीयत खराब है, आज अगर JJ Hospital में भर्ती करा दिया गया है तो इसको लेकर भी कोर्ट की तरफ से पहले तो हेल्थ कार्ड मांगा गया है, रिपोर्ट कार्ड मांगा गया है और वहीं दूसरी तरफ ED के जो वकील हैं उनकी तरफ से भी कहा गया है कि इस पूरे मामले की जानकारी क्यों नहीं दी गई थी कि इनकी तबीयत खराब है, यानी कि Nawab Malik की तबीयत खराब होने के चलते भी Nawab Malik को कोई राहत मिलती हुई नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि कोर्ट की तरफ से जो आदेश दिए गए हैं उसमें कहीं भी इन बातों का जिक्र नहीं है। याचिका का विरोध पहले ही ED की तरफ से किया जा चुका है, ED चार्जशीट दाखिल कर चुकी है इस पूरे मामले को लेकर, Nawab Malik को लेकर। तो आज बस इतनी सी राहत PMLA Court की तरफ से Nawab Malik की बेटी नीलोफर को और दामाद Sameer Khan को मिली है कि वो आ, वो मिल सकते हैं अस्पताल में जाकर Nawab Malik से। इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि अगर हम बेटी नीलोफर और दामाद Sameer Khan की बात करें तो Sameer Khan एक वही शख्स है जिसके ऊपर नारकोटिक्स ब्यूरो ने कितनी बड़ी कार्रवाई की थी और कितनी ही बड़ी मात्रा में ड्रग्स जब्त किया गया था, पकड़ा गया था Sameer Khan के घर से, जिसके बाद लगातार केंद्रीय एजेंसियों से लेकर तमाम BJP के नेताओं को घेरने का प्रयास किया गया था Nawab Malik की तरफ से और कहा गया था कि BJP के कहने पर नारकोटिक्स काम कर रही है। आज अगर वही केंद्रीय एजेंसियां शिकंजा कस रही हैं Nawab Malik के ऊपर, तो उसको लेकर वो आज बयानबाजी करते हुए नहीं नजर आ रहे हैं, क्योंकि ED जो है वो तमाम ऐसे सबूत आज ED के हाथ लग चुके हैं और यही बड़ा कारण है कि जब भी Nawab Malik जमानत के लिए या उनके वकील कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हैं, उस समय पर ही ED की तरफ से याचिका का विरोध किया जाता है, जमानत का विरोध किया जाता है, क्योंकि ED नहीं चाहती है कि अभी Nawab Malik को कोई भी जमानत मिले, क्योंकि ऐसे काफी चीजें हैं, काफी ऐसे सबूत हैं, काफी और जड़ें हैं जहां तक ED पहुंचना चाहती है। dawood ibrahim से लेकर तमाम जो डी गैंग का कनेक्शन Nawab Malik के साथ है और इस कनेक्शन के साथ महाविकास अघाड़ी सरकार के कितने ही नेता और शामिल हैं, इन सब चीजों की जड़ों तक पहुंचना चाहती है ED। और इसी के साथ अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो BJP के नेता मोहित कंबोज भी कई बार इन चीजों को लेकर खुलासा कर चुके हैं और पिछले दिनों ही उनकी तरफ से ये बात उठाई गई थी कि आखिरकार महाविकास अघाड़ी सरकार Nawab Malik से इस्तीफा क्यों नहीं ले रही है, क्योंकि Nawab Malik की जो गिरफ्तारी की गई है वो एक संगीन आरोप के तहत की गई है। डी कंपनी के साथ जो संबंध है Nawab Malik के, इन आरोपों के तहत कार्रवाई की गई है Nawab Malik के ऊपर। खैर, इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।